दिल्ली पुलिस को ताहिर हुसैन की तलाश है, तो वहीं ताहिर हुसैन ने दिल्ली की एक अदालत में अग्रिम जमानत की अर्जी लगाई है। बताते कि ताहिर हुसेन पर दंगे में शामिल होने के आरोप लगाए जा रहे हैं। इसके साथ एंकेश शर्मा के परिवार वालों को कहना है कि उन्होंने आइबी अफ सर अंकेश शर्मा की हत्या की है। पर इस घटा के बाद सही ताहिर हुसेन फरार है। हलाकि उन्होंने एक वीडियो सोचल मीडिया पर पोस्ट करते हुए कहा था कि उनको फसाया जा रहा था और वो खुद दंगों में फसे हुए थे। हलाकि अभी तक ताहिर हुसेन फरार ही चल रहे हैं। इसके बाद मंगलबार को पत्रकारों से बात करते हुए दिल्ली पुल अपने घर में फसे हुए हैं और लोगों ने उनके घर को घेर रखा है। तब पुलिस टीम ने जाच की तो पता चला कि ये सूचना गलत है। उनकी तलाश की जा रही थी और वो फरार थे। अब सोचने वाली बात है कि सच कौन बोल रहा है। दिल्ली पुलिस ताहिर हुस पर आइबी हफसर की हत्या की गई। दंगों में ताहिर हुसेन का क्या कनेक्शन है और खुद ताहिर हुसेन कहां है। तो चलिए आपको बताते हैं अभी तक के दो अलग-अलग बयानों में दिल्ली पुलिस ने क्या कहा। DCP के हेंडल से तीन ट्विट किये गए। पुलिस में लिखा गया है। मीडिया के एक हिस्से में रिपोर्ट किया गया कि ताहिर हुसेन को दिल्ली पुलिस ने रेस्क्यू किया था। सच्चा ये है कि 24-25 फरवरी की रात को कुछ लोगों ने चानबाग में तेनात पुलिस को ये खबर दी कि भीर ने ताहिर हुसेन के घर को घेर लिया है और ताहिर हुसेन फसे हुए हैं। पुलिस ने अपनी छानबीन में इसे गलत पाया और ताहिर हुसेन अपने घर पे मौजूद थे। ये भी बताय जाता है कि 26 परवरी को उनकी शर्मा की लाश मिलने के है और जिस खबर को गलत बता रही हैं वो भी दिल्ली पुलिस के ही एक अधिकारी के बयान पर चली थी। समाचार एजिंसी के नुसाल मंगलवार को पत्रकारों से बात करते हुए दिल्ली पुलिस के एडिशनल कमिशनर एक इस सिंगला ने कहा था। 24-25 फरवरी की रात कु होने पुलिस को मदद के लिए कई बार फोन किया था मदादे की ताहिर हुसायन ने कोर्ट में अग्रिम जमानत की अर्जी लगाई है जिस पर बुद्वार को सुनवाई हो सकती है दिपक कुमार पंजाब की स्री स्टूडियो दिल्ली यह दिया पी वीडियो फेस्बुक प झाल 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 झाल